के लिट के लिए इस डियारो कि शर। तुम्हारे लिए फोन है बोलिया साब कैसे याद किया बंटी तेरे लिए एक शिकार है वो जहल के अंदर ही है क्या करना है साब शेर को एक बकरा मिल जाये तो वो क्या करेगा समझ कया साब काम हो जाएगा ऑई यह है कि अंदर चाल आदर चाल आदर हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है भागो यहां से भागो यहां से मुझे यहां से बाहर निकालो मुझे यहां से निकालो कूल कूल बंटी यह क्या हो रहा है वो मुझे मार डालेगा अरे क्या बख रहो शेयर को कौन मारेगा शियर शियर क्या लगा रखा है सर मैं उसके सांबले डॉगी हूँ डॉगी डॉगी? उसका नाम सुनते ही गुंडे भी काप ने लग जाते हैं सर उसी के डर से मैं यहां इस जेल में छुपा बेठा हूँ वो बियार का बबर शियर है वो पुलिस डिपार्टमेंट का रुस्ताम है रुस्ताम सर नमस्ते सर सर मैं हूँ सर महेश प्लीज आए सर बैठिये आप कैसे हैं सर सब हमारे ही लोग है सर घबराने वाली कोई बात नहीं है अब बैठिये हैं सर पर ये सब क्या है अतिथी देवभवा सर जो भी मेमान हमारे पास आते हैं हम उनका इसे ही स्वागत करते हैं सर यहां आने वाला कोई भी खाली पेट या खाली हाथ नहीं जाना चाहिए ऐसा हमारे बॉस का ओर्डर है सर पहले मुझे यहां पर क्यों बुलाए हो यह बताओ सर सुना है कि शहर में केस के बारे में आप इन्वेस्टिकेशन कर रहे हैं और ये बात हमें आपके डिपार्टमेंट वाले नहीं बताई है बीना हमारे जानकारी किया कुछ नहीं हो सकता है सर सर हमारे यहां के प्रिष्टिज विला में आपके नाम से एक विला बुक किया है सर और मकडी रोड के बाजू में 100 एकड की जमीन है और साथ में इंपोर्टेट बिन्स कार सर 2019 का मडल है सर और खर्चा बानी के लिए ये सारे पैसे सर ये सर मिला कर पूरे 10 करोड के आसपास होता है ये सब आपका हो सकता है सर आप जिस केस का इंविस्टिगेशन कर रहे हैं उसमें कलेट किये हुए एविडेंस और प्रूफ्स बस हमें सौपना होगा सर मेरे पापा, मदुकर देश पांडे रिटायर्ड स्कूल हेड मास्टर हर महीने 25,000 उने पैंशन मिलती है मेरे बीवी एक बैंक इंपलॉई है 60,000 रुपे उसकी सैलरी है मैं सरकार के लिए काम करता हूँ और मुझे 1,000,000 रुपे हर महीने सैलरी मिलती है जिन्दगी खुशी से गुजारने के लिए इतने पैसे काफी होते है इन सारे प्रूफ और एविडेंस को मुझे जहां पर पहुचाना है मैं वहां पर पहुचा कर ही रहूँ सर, एक मिनट सर सर, कहिए सर वो मान गया क्या? नहीं सर, माना नहीं मैंने सब कुछ दिखाए, फिर भी नहीं मान रहा है सर ठीक है, एक चांस देकर देखो ठीक है सर, बोल के देखता हूँ सर, हमारे बोस आपको एक चांस और देना चाहते हैं सर किसी की जान लेना आसान है पर उसका जमीर खरीदना इतना आसान नहीं होता तुम्हारी इन सब चीजों को पाने के लालच में मैं खुद को बेचने वाला नहीं मैं डूटी मैं कभी कभी ऐसा करना पड़ता है सर नहीं तो जान से हाथ धोना पड़ता है एक AIS आफिसर के सामने उमची आवाज से बात करना गलत होता है और तुम मुझे धमकी दे रहे हो एक बात याद रखना तुझे छोड़ूँगा नहीं मैं हम यहाँ हों मिनिस्टर दुर्गा प्रसाद के घर के पास खड़े हैं मन्ति जी कुछी देर बार यहाँ आकर हमसे बात करेंगे मुझे पार्टी ज्वाइन किये हुए तीन साल हो चुके हैं आप मुझे अपना गॉड़ फादर समझते हैं मुझे होम मिनिस्टर बनाने के लिए सपोर्ट कर रहे हैं मैं अपनी प्यारी जनता को और अपने सभी मीडिया के लोगों को धन्यवाद कहना चाहता हूँ सर आप अगले चुनाव में CM के उमीदवार होंगे ऐसा हमने सुना है सर पार्टी के लिए इंसान मुख्य नहीं होता है पार्टी के मुख्य लोग इसका फैसला करेंगे मैंने आप लोगों को यहाँ इसी लिए बुलाया है अपने पार्टी के नए स्टेट यूद प्रेसिडेंट से आप सब को मिलाना चाहता कौन है सर आपका बेटा अर्जुन है क्या नहों मेरा दूसरा बेटा आदेत्या नमस्ते सर कुछ भी करके मेरे बेटे को ढूंद दीजिए हमारे डिपार्टमेंट ने इस केस को बहुत ही सिरियसली लिया है सुभे शाम हमारे डिपार्टमेंट के लोग आपके बेटे को चारु तरफ ढूंद रहे हैं इस मिसिंग केस में चाहे किसी का भी हाथ हो उसे हमारे डिपार्टमेंट के लोग आसानी से नहीं छोड़ेंगे आपको धहरी रखना होगा सर मैं अपने आपको तो हावसला दिला सकता हूं लेकिन उसकी बीवी और बच्चे को मैं कैसे हावसला दिलाऊं सर बुरा नहीं मानिएगा मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूं आपके बेटे के पर्सनल लाइफ में कुछ प्रॉब्लम थी क्या नहीं सर मेरा बेटा बहुत अच्छा है उसके चरितर पर शक्त मत कीजिए सर मेरा मतलब वो नहीं था आप लोग ऐसे रोते रहेंगे तो ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी रोने की जगे अगर आप लोग इस केस में हमारा साथ दोगे तो प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है अगर आफिस से संबंधित कुछ पेपर्स या गौर्मेंट डॉकुमेंट्स आपके घर में मिले तो आप लोग उसे हमें दे दीजीगा मेर उसकी कोई पर्सनल चीज आपको घर में मिले तो उसे लाकर आप मुझे दीजीएगा उससे आगे जांच करने में मदद मिलेगी सर मीटिंग का टाइम हो गया है सर ओके सुनिए मुझे एक इंपोर्टेंट मीटिंग में जाना है आपसे अगले हफता मिलूँगा तब तक प जितने बेताब मेरे बेटे के लेपटोप को हासिल करने के लिए हो रहे हैं उत्रहीं इंट्रेस्ट अगर उससे ढूनने में लगाए तो शाया वह मिल जाए आज की ब्रेकिंग नीज ये है की इस वक्की ब्रेकिंग नीज ये है कि你要 अफिसरų कर्देश पांड़े ला-पता हो गए है इसके बारे में ज्यादा इंफर्मिशन देंगे हमारे प्रतिनीधी महेश शुबकर देश पांडे, कुछ दिन पहले अनुमान लगाये जा रहा है कि वो गायब हो गए है इस बात को लेकर पुलिस कमिशनर पूरे शहर में पूछताच कर रहे हैं इछले छे महिने में आई एस ओफिसर की लापाता होने की ये तीसरी ख़बर है और ये चिंता का विशय है उनके लापाता होने के पीछे आखिर किसका हाथ है इसमें पॉलिटिशन्स या इंडस्ट्रियलिस्ट किसी का भी हाथ हो सकता है एसा सवाल जनता की बीच में उठ रहा है मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पॉलिस वाले हमारी कोई मदद नहीं कर पाएंगे सुनिये कहीं इसके ओफिस में तो कुछ है ये तो कैसे बात ही करें वह हमारा बेटा है उसके बारे में ऐसा कैसे सोच सकती हो मैं चारी की हालत तो देखो हमें उससे समझना चाहिए जो भी मुझ में आया पक देती हो सुमित्रा इमांदरे से ड्यूटी करने वाले को पल पल पर दिख्कतों का समना करना ही पड़ता है मेरी बात सुनिये बेटे को ढूनने के लिए हमने पूरा शहर च्छान मारा एक भी इंसान क्या मदद के लिए आगे आया किसी ने कोई मदद की नहीं ना सत्य की हमेशा जीत होती है ऐसा कहा गया है ना मुसीबत में रहने वालों की ज़रूर कोई न कोई शक्ति आकर मदद करती ही है कान है वो कि अरे हटना यह रास्ते ने खंबे जैसा क्यों ख़ड़ा है ए देवी मा भवानी चाहे कोई कहीं से भी आए लेकिन तेरे दुआर पर सर जुगाना तो लाजमी है मुझे अपना आशिरवात दीजिए प्रणाम माते प्रणाम है इंडीन है ना है क्या तो हिंदी में बात करना इंडीन क्या क्या है ऑजीब लगा क्या क्या ढ़िसंट के रहां वेराँ क्रिट यह मेरी आइट्म का यह जोड़ीं यह वाई-फाई तो मिल जाएगे क्या लगच का था था इस पूछ बहुत बदल गए कुली बुला लो ना समान उठाने के लिए यह क्या आप सुबह सुबह उठकर जिम करते हैं तो यह सब आपसे नहीं होगा क्या यह तो आप अपने दोनों आतों से उठा सकते हैं और इसे अपने मेरी वाइफाई को देख सकते हैं क्या कंफ्यूज मत हो यह सर यह मेरी वाइफाई आप देखिए यह थोड़ी सी हाइफाई है लेकिन मैं इससे बहुत प्यार करता हूं प्यार से वाइफाई बुलाता हूं रात में तो कनेक्शन बराबर था सर लेकिन जैसे ही ट्रेन रुकी नेटवर्क जाम हो गया और टिसकनेक् लोग तुम्हारी नंबर के बारे में बाते कर रहे थे मुझे कॉल कर देना मैं चलता हूं पहले मेरा एक सजेशन सुन कर जा है कही है ने सर हरे वाइफाई का पासवर्ण बनाना होता है वरना वो किसी और से क्लेक्ट होशी आर रहे ना हाँ ठीक है सर मेरा गॉगल अच्छ यह सर मेरा वो कि अईसर्ण बनाना है व्याओफा ट्सर देना हाँ वो अन्जू घर पसंद आया तुम्हें बहुत यूरिफुल है आपका एक्सप्रेशन देखकर तो ऐसा लग रहा है जैसे अंबानी की घर में लेकर आये हैं चुपकर चल जा जा कर बैगन पैक करो क्या मुझसे यह सब करवाओगी साफधान चाइल लिबर केस में अंदर करवा द खाने को ले आता हूं चलो उपर चलते हैं वान टू थ्री एंड होल्ट अभी बहुत हो गया इतना प्यार तो बनता ही है अपना हाथ कंट्रोल में रखो तो मेरे हाथों को बोलो ना मुझे काम करना है तुम्हारे काम में मैं रुकावट कहां डाल रहा हूं तुम्हारा ये चहरा देखकर तुमसे फिर से प्रपोज करने का मन कर रहा हूं तो उसके लिए हमें फिर से कॉलेज जाना होगा बस तुम हां कह दो I don't mind कॉलेज की बाते याद आ रही हैं आएंगी आज सारी बाते याद आएंगी तुम हमेशा रोमांटिक मोड में क्यों रहते हो अंजू तुम ही तो हो मेरी इंस्पिरेशन और तुम्हारी ये मुस्कुराहट इसी तरह मेरे साथ रही तो एक दिन मैं सारी कि सारी दुनिया जीत लूँगा अब ही उठो ना अब ही स्कूल जाना है टाइम हो रहा है अज इंटर्व्यू है सिर्फ पांच मिले लेट हो जाएगा कह रही हूँ ना फिर भी नहीं हुट रही हूँ है तुम्हों तेयार हो जाओ ये बात में हो जाएंगे जब देखो अपने बती को ही सपोर्ट करती रह कर रही हो कुछ नहीं मामी आपकी और पापा की अंडिस्टैंडिंग बहुत अच्छी है यह कह रही हूँ क्या अभी पच्ची का स्कूल में इंटर्व्यू है उसकी सर्विस इक्जाम की डीटेल्स भी लेकर जानी है क्या ओ आज है ना आई फोगोट बाप और बेटी को को अब आपके टेंशन ही रही है तुम हो तो फिर कैसी अच्छा कैसे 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 कोई बात नहीं आजाओ अजू तुम्हारे साथ आएगी अकेली मत जाना थीक है भाई इंटर्व्यू अच्छी से देना हां बाइ मामी सब्सक्राइब जाना स्यादर दादी में बनने की कोशच तू समय कर जाना ओके अभी अभी स्कूल के बारे में सारे इंफिरमेशन निकाली है ना मम्मी इट्स वान अफ प्सकूल्स इंड़ सीटी मुझे वन उप दो बैस नहीं चाहिए मुझे बैस चाहिए अब तुम जा रही हो तो बैस्त होई जाएं गाम फैस्ट अब यरा जा रहे हैं चाहिए अब इनकार कर रहे है आई यह बैठिए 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 ऐसार हाँ मैं चलता है ठीक है सर भाई दादाजी अद्वोकेट अंदर है क्या अंदर है अभी मेरा इंटर्वी लेने वाली टीचर बहुत ज्यादा इंटेलिजन्ट है ना क्यों मेरी माँ वो क्या है ना 90% से ज्यादा स्कॉर करना है तो सिखाने के लिए टीचर भी तो इंटेलिजन्ट होनी चाहिए ना तुम्हारे हाथ जोडता हूं कैंपस में इसी बाते मत करो पर एक बात समझ में नहीं आए जब हमसे फीस लेते हैं तो इंटर्व्यू के लेते हैं हमारा तुम पढ़ लिखकर ऑफिसर बन जाना फिर उनका ही इंटर्व्यू लिखकर पूछ लेना अभी आइस क्रीम ममी मैं तुम्हें आइस क्रीम दिलाओंगा वो खाकर तुम्हें स नहीं तो बहुत जल्दी कनेक्ट हो जाती है बोलो कौन सा फ्लेवर चाहिए अच्छा तुम यह आइस क्रीम का बिजनस क्यों कर रहे हो क्या है मेरी वाइफाई को घर की आइस क्रीम जमती नहीं है और यही आइस क्रीम अगर उसे बाहर मिल जाए तो वह छोड़ती नहीं है मतलब तुम्हें तुम्हारी वाइफाई नहीं मिली अब आपसे अपनी कहानी क्या बताऊं सर सारे काम धंदे छोड़कर मैं अपनी वाइफाई से कनेक्शन जोड़ने की कोशिश कर रहा हूं सर इस शहर के सारी पॉश कोलोनीज मैं धूली पर मुझे ओ कहीं भी नहीं मिली शौपिंग कॉंपिस में भी नहीं मिली उसे का शौक इसलिए मैं सारे डिस्क धे데 में भी गिया वहां मुझे मेरा डॉक्तर मिल गया लेकिन वहीं मिली सर कोईसे डॉक्टर उसे सेर्विस करवा लो ओके सर किसीने सुना तो नहीं आइस क्रेम आइस क्रेम क्या हो आपको कुछ नहीं बस थोड़ा सा चक्कर आ गया था आई यू फीलिंग बैटर या आई आई आपको हस्पिटल ले जाता है नहीं कुछ ज़रूद नहीं है आई समाल कर आई दादा जी बहुत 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 बेटा तुम अंदर जाओ मैं भी आया माम्मी सब्सक्राइब के साथ यह सब होता ही है पर आपको देखकर लगता है प्रॉब्लम कुछ और है बताइए सर आप ना बताना चाहें तो नो प्रॉब्लम सर आम सोड़ी एक मिनिट क्या गलत ही कि उसने पब्लिक सर्वेंट था वो पब्लिक के लिए जो करना चाही था वो ही किया तो क्या गलत किया मैं और नरी स्कूल का हैड मास्टर हूं मैंने सेकडो लड़कों को पढ़ाया था मैंने मेरे बेटे को भी अच्छे से पढ़ाया उसे एक आईएस ऑफिसर बनाया उसके काम करने के विज़े से हर कोई उसकी तारीफ ही तारीफ करता था पर उसका फायदा क्या हुआ जब द शादी हुए एक साल भी नहीं हुआ सब कुछ सही चल रहा था पिछले सुवार को वो यह कहकर घर से निकला कि वो काम पर जा रहा है और वापस नहीं आया उसे सब जगह ढूंड़ा फोन किये कोई फायदा नहीं हुआ मिसिंग कंप्लेंट भी लिकुए लेकिन वो लोग चुपचा बैठ गए मीडिया वालों ने कुछ नहीं किया गया वो लोग क्या करेंगे दो दिन शोर मचाया फिर शांथ बैठ गय डिंबर स्रित ब्रेकिंग न्युज के लिए न्यूज चाहिए होती है और तो और नई फ सब्सक्राइब करती है यह एस ओफिसर है मेरा बिटा लेकिन गॉवर्मेंट क्या कर रही है नथिंग मुझे पता है कुछ नहीं हो पाएगा तो होल सिस्टम इस करप्थ है यस कुछ नहीं होगा आपके साथ कोई नहीं ऐसा मत सूची यह तो अन्याय है नहीं दिलाने में अब मैं आपकी मदद करूँगा उम्मीद रखें माताजी चलिए मैं चलता हूँ जो हमारा एंज्व है उसने आपको सम्मान देने का सोचा है आप समय निकाल के लिए इस तरे देट को और यूवर्मेंट ने अगुए उसने आपको सम्मान देने का सोचा है कर वहां आये का सर देखिए अगर आप सम्मान देने के लिए बुला रहे हैं तुम्हें जरूर आउंगा नमस्ते सर गुड आफ्टरनून सर अच्छा वो शुबकर के केस का क्या हुआ वो केस आपको चिंदा करने के जरूरत नहीं है उस लड़के के पिता जी अब बहुत सोचकर मैं इसे आवाइड नहीं करना चाहिए वरना बाद में मुसीबत बन जाएगी शुबकर के बनाए डॉकुमेंट्स रिपोर्ट्स कहां पे हैं तुम्हें पता है क्या अभी तक पता नहीं चला सर आप फिक्र मत कीजिए उसके लिए मैं हुना जो भी होगा मैं देख तुम जाओ अभी थैंक्यू सर साप चाहे बिल में हो घर में हो या किसी टोकरी के अंदर हो वो काटता जरूर है इसमें साप को और है ये कमिश्टर है क्या सर गुड उस फाइल को अपने लोगों के भीज का ठुणवा थीक है सर है है कि अति हुए कि आते हुँ है कि इस थीए क natur पर यहींर बॉलते को नहीं है Channel तहें रुकिए ये लिजी पानी पी लिजिए लिजी पानी पी जी ए बगवाल इतने घबराय हुए क्या हुआ क्या हुआ बोलिये ना क्या बात है ये गाजर कैसे दी भाई जार रुपाय किलो सार रुपाय किलो क्या चाहिए अभी और कितने दिनों तक मटा भी खाते रहोगे मास्टर जी अब ये सब्सक्राइब चोड़ो आज के बाद सिर्फ चिकन मटन खाने के अद़ डालो इस पूरे बाजार में तुम्हें कोई भी सब्सक्राइब नहीं देग पाठ समझ में नहीं आया तो मुझे अपने तरीके से समझाना पड़ेगा घर जाने के बाद एविडेंस ढूंड कर रखना है अब नाटक बास अभी तेरा दूद से अभिशेक हुआ है शाम को खून से भिशेक करूंगा आदे घंटे में तेरे घर आएंगे हम सारा जीज का एविडेंस मांग रहे है वो एविडेंस कहा है हमारे पास हो डिस्क पेंड्राइब वो तो इस चीज़ों को कभी हमारे घर लाया है यह नहीं फिर यह क्या कह रहे है यह चुप जो उससे कुछ नहीं हो गए बगवान यह सर बहुत दुकर है आप आराम कीजी मैं कॉपे लेगराती हो बादी पानी यह बिटी पानी पिले बिटी बिटा दर्वाजा मत खुलिए रुको रुको नहीं जी क्या हुआ सर सब ठीक है ना मैंने कोई आवाज सुनी उसे चक्कर आगया तो इलिए क्या हुआ दो दिन उसे इसने कुछ खाया नहीं ना इसलिए कमजोर होई देखे मैं आपकी हालत समझ सकता हूँ लेकिन इस तरह पेट में पल रहे बच्चे को सजा देना गलत है यह बच्चा तुम्हारे पती का अंश है ना इसकी देखमाल करना तुम्हारी जिम्मेदारी है तो अब उठो और जाकर खाना खालो इसे ले जाए अबाजी हाँ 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 सर आप इतना घमरा क्यों रहे है फिक्र मत कीजिए सब ठीक हो जाएगा बैठिये हेलो वो मिसिंग आइस ऑफिसर का पिता देश पांडे किसी आदमी की मदद से केस को फिर से री ओपेन करने के लिए हमारे उपर प्रेशर डाल रहा है बात क्या है वो क्या है कि साहब को जरूरी कॉल करना है और साहब कॉल ही कर रहे हैं उससे तो शुरू होने में अभी टाइम है लेकिन रिस्पॉंस क्यों नहीं दे रहे हैं यह समझ में नहीं आ रहा है सर कटने की नौबत है इसका सर साहब का यह तू क्या कह रहा है सच में सर उसूपकर के केस फिर से रियोपन हो रहा है वो देश पांडे सब के सामने मीडिय के सामने केस को रियोपन करने की बात कर रहा है वो खोदी बड़ी मुश्किल से चलता है वो क्या केस समालेगा उसके आप सू हंगरी आभी मज़े पॉप्कॉर पॉप्कॉर ने बहिए वो रहा वो आदमी यह वो इसकी बीवी है वो इसकी बेटी जा हूँ इसके बहन को उटा कर ला आ है प्रबखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखख कर दो कर दो हुआ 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 हु पताईये अची अचीट किया गया है आप एक बार मेरे साथ आए मैं सारी डीटेल्स आपको बताताय। सर कंप्लेंड लिखवानी है मेरा नाम अभी है मैं अपनी फैमिली के साथ शॉपिंग मॉल में था तब कुछ अंजान गुंडों ने आकर मेरी बेहन को किड्नेप कर लिए कौन सी गाड़ी थी वाइट फॉर्चुनर सर गाड़ी का नंबर देखा था हां सर के 05 M 5656 क्या फिर से बुलना के 05 M 5656 का से हुई थी सिग्मा मॉल वह इलागा तो हमारे एरिया में नहीं आता एरिया में नहीं हुआ तो क्या हो सर एफ आ यार लिखकर एक्शन तो ले सकत सर मेरी बहन को किड्नाप कर लिया गया है वो एक वाइट फॉर्चुनर गाड़ी थी नंबर था के 05 M 5656 वो लोग गुंडे जैसे लग रहे थे कुछ होने से पहले मेरी बहन को बचा लीजिए प्लीज तो ने देखा क्या उसका किड्नाप हुआ या फिर वो खुदी कार म को पसंद करती होगी उसके साथ भाग गई होगी देख यह आप क्या कह रहे है मैंने खुद अपनी आखों से देखा है वसंद अगर पुलिस टेशन गया तो कहने लगे हमारा एरिया नहीं है यहां आया तो आप उल्टी सीधी बाते कर रहे हैं बता दीजे आप से होगा या अनिल उस कार की सारी डीटेल्स निकाल के मुझे दो सर वह मिनिस्टर के बेटे अर्जुन की कार है यह भी बड़िया है आप जैसे लोग कंप्लेंट कर देते हैं और हम जैसे लोग सिंगम स्टाइल में फिल्ड में ड्यूटी करते हैं लेकिन यह जो बड़े लोग है ना य यह कैसे भी खरकर के उस कंप्लेंट को वापस लेलो और होता क्या है हमारा टाइम कवर्ण मेंन का बैंप सब वेस्ट हो जाता है तूम कंप्लेंट कर रहे हो रहा है यह लेकिन उसे करने की ताकत है तुम्हारे अंदर बोलो है क्या अगर है तो मुझ पर भरोसा करो वोels को सर सर अंदर मीटिन चल रही है आपको बाहर उखना पड़ेगा देख मेरे भाई पुलिस की वर्दी होती है ना यह कानून के लिए है क्रेमिल्ल्स के लिए नहीं लेडीज जेंजलमेन यो अटेंशन प्लीज मुझे आपको डिस्टरब नहीं करना है बस इन से बात करनी है पा यह कार तेरे नाम पर रिजिस्टर है तो क्या हो गया और उसी कार में इनकी बहन का किड्नैप हुआ है इसा कंप्लेंट की है इन्होंने किड्नैप कॉल आदी नौट रिचेबल सर वह कार मेरा भाई यादी उसकरता है उससे बात होते ही आपको कॉल करता हूं यू कैन लिव करें दिमाग तो ठीकाने है ना मेरे पास जो पावर है ना सिर्फ मुझे नहीं वहां जो खड़ा है ना सिक्यूर्टी वाला उससे भी लेके नहीं जा सकते हो तो एक पलिस वाले को चैलेंज कर रहा है तू अगर मेरी ठन गई ना तो तेरे भाई के साथ तुझे भी अंदर खसीट कर ले जाओंगा है बहुत बड़ी गलती कर दी तुने खाकी पर नहीं एक शेर पर हाथ डाला है चले अब अब तुम चानते नहीं हो कि मेरा पास कॉन है चाहे तू किसी का भी बेटा हो कानून के लिए सब बराबर है मलेश्वार प्लिस्टेशन के एसाई किरन कुमार होम मिनिस्टर दुर्गा परसाद के बेटे को अर्जिन को इस वक्त अरेस्ट हमें अभी अभी यह ब्रेकिंग न्यूज मिलिया एक्स्क्यूज मी सर आप जरा टीवी देख लिजे सर अर्जिन प्रसाद अरेस्ट हो गए ह उन पर क्या जो आजर्ज लगाए गए हैं उन्हें क्यों गिरफतार किया गया है यह हम आपको बताएंगे एक चोटे से ब्रेक के बाद सर क्या है यह सर में कुछ टाइम दीजिए सर आपका बेटा बाहर आजाएगा बाहर आने से क्या होगा और जो इज़त गहीं है वो बाहर आने से वापस आ जाएगी क्या सर आप चिंदा मत केजिए मैं सब कुछ सभाल लूगा हाँ सर बैंगलोर जाने का एक टिकट बुक करो ठीक है सर अभी करता हूँ कौन है यहां का इंचार्ज सर क्या ही है इतने बड़े केस को हैंडल करने से पहले अपने सीनियर्स को इंफॉर्म करना चाहिए यह तुम्हें पता नहीं है सर इस आपमी की कार से लड़की का किटनैप हुआ है सर और जब मैं इनके पास इंक्वारी करने के लिए गया तो इन्होंने मुझ पर हाथ उठाया सर इनकी इज़त को तुम उचालोगे तो तुम्हें लगता है यह चुब बैठेंगे सर से माफी मांगो और अभी क्या भी इन्हें छोड़ दो यह क्या सर सिंसियारिटी को अप्रेशियेट करने की बजाए आप गुनेगार को छोड़ने के लिए कह रहे हैं कौन है यह सर जिस लड़की की किटनैप की कंप्लेंट हुई यह उसका भाई है है इनके बारे में तुम्हें कुछ पता भी है अर्जुन ग्रूप आफ कंपनीज के प्रोप्राइटर वो तो नहीं जानता लेकिन क्या तुम भी नहीं जानते हो अपने डिपार्टमेंट के हेड होम मिनिस्टर दुर्गा प्रसाद का बेटा ही यह होम मिनिस्टर का बेटा है तो क्या हुआ आप गुनेगार को छोड़ने के लिए कह रहे हैं हलो यह सब तुम्हें बताने के कोई जरूरत नहीं है तुम बीच में मत बोलो किरन कुमार तुम इस तरह क्या देख रहे हो छोड़ दो इन्हें सर अफ़ायर रेजिस्टर हो चुकी है शाट अप किरन कुमार वो गाड़ी अर्जुन की है लेकिन वो गाड़ी गुम हो गई थी ऐसी कंप्लेन एक अपता पहले लिखवाई गई थी तुम्हें पता नहीं सर मेरी वहन को उसी कार में उठा कर ले गया है मैंने अपनी आखों से देखा है एफ आयर लिखने के बाद एक्शन लेकर इंक्वाईरी करना पुलिस के ड्यूटी नहीं है क्या सर देखो ड्यूटी के बारे में तुम मुझे सिखाने के कोशिश मत करो पहले तुम्हें ये पता लगाऊंगा कि क्रिमिनल कौन है उसके बाद उसे अरेस्ट करके घसीटते वे यहां लेकर आऊंगा सुरी मिस्टर अर्जुन हमारे ओफिसर से घलती हो गई आयम एक्स्ट्रीमली सॉरी हाँ सुनो विक्र अर्जुन को ये जिसने कंप्लेन लिखवाई है उसे कस्टडी में लेकर पूस तास करो पूस्टर अभिशेग यहां का पूरा सिस्टम भी करेप्ट मिस्टर अभिशेग और इस सिस्टम को करणे वाले हैं यह कुछ पूलिटीशन और इनके जैसे कुछ ऑफिसर्स इनके साथ काम करने से तो बहता रिकी नौकरी ही छोड़ देना अभिशेग और दो घंटे के अंदर ही छोड़ दिया एक मिनट देखिए सच्चाई यह है कि अर्जुन की गाड़ी आज से एक हफ़ता पहले गुम हो गई थी उन्होंने कंप्लेंट भी लिखवाई थी हमारे ओफिसर ने ठीक से एंक्वाईरी नहीं किया और इसलिए उन् तक आप लोगों को कोई भी क्लू मिला है कियसा देखिए पुलीस अभी उसके बारे में जाच कर रही है जिसने भी कंप्लेंट लिखवाई है उसका किड्नैपर के साथ कोई संबंध है या नहीं हम लोग उसके बारे में जाच कर रहे हैं वोम मिनिस्टर दुर्गाप्रसाद के वेटे अर्जुन के अरेस्ट केस में एक नया मोड आ गया है आद अधाने के इतनी हम्मत कैसे ही तुम लोगों कि कौन हो मेरा पावर क्या है उससे पता चल जाना चाहिए समझे तुम थोड़ा बाएर जाओगे मॉनिं सर उन सब के लिए सारी तयारी करो ओके सर तुम्हारे लिए फोन है बोलिया साब कैसे याद किया बंटी तेरे लिए एक शिकार है वो जेल के अंदर ही है क्या करना है साब शेर को एक बकरा मिल जाए तो वो क्या करेगा समझ किया साब काम हो जाएगा वो एए एए अंदर चार अंदर आएकर जब हम जाएकर हुँ, हुँ कुँ, ह 와ुँ युढ को ल дост मुझे यह से बाहर निकालो मुझे यह से निकालो पुझे जाना है कोल बंटीर यह क्या हो रहे तुझे वो मुझे मार डालेका से अरे क्या बख रहे हो? शेर को कौन मारेगा? शेर शेर क्या लगा रखा सर? मैं उसके सामले डॉगी हूँ डॉगी! डॉगी? उसका नाम सुनते ही गुंडे भी कापने लग जाते हैं सर! उसी के डर से मैं यहाँ इस जेल में छुपा बैठा हूँ! वो बियार का बंपर शेर है! वो पुलिस टिपार्टमेंट का रूस्तम है! रूस्ताम! रूस्ताम! चारली! चारली स्पेकिंग! राज्गीर चौकी! फास हो रहा है। आप सर वित कि पर उसे रोगियां, और उस हम्यामलम सकीर्व Case combo ओके, औके, जल्दी से वर्ट को फैसरो recover रेह देखो सामने पोलीस है पोलीस, पुलीस, कुछी नी भाई, ठीचला चला है, ठीचला है कൃसे भादी झाल कर सकती हुए कर झाल कर दो खिसा जाल मारें ले उने ऴार ign? कर दो… कर दो कम दो कर दो कर दो अ饮ाध ऐेड़ बत्या, पाध। लग़ाध ठयूा ह। ठायू मैं बत्या, को जड़ दे लगध। गषाध रायू रायू यह दिख और एक पुलीस वाला है इसको भी उड़ा दे उड़ा दे उड़ा दे उड़ा दे आ इसे भी उड़ाता हूं कर दो हुआ प्लीस वाला है वाला है आपलीस! क्या कर लेगा 5 दिन अंदर आउंगा उसके बाद जब मैं बाहर आऊंगा देखता हूँ तू फिर क्या कर लेगा हां अरेस्ट मुझे अरेस्ट बोले तो एलरजी एंकाउंटर बोले तो एनरजी वो अपने आपको क्या समझता है अरेस्ट करना तो वो जानता ही नहीं है जिसको जहां पकड़ता है वही ठोक देता है जिसे भी वो मा रहा है वो या तो क्रिमिनल होता है या फिर वो गैर कानूनी धंदा करने वाला पर इसका मतलब यह तो नहीं है न कि सबको मारती चले जाओ हर रोज human rights वाले इसके खिलाफ complain कर रहे हैं हम क्या जवाब देंगे उन्हें जो कुछ भी वो कर रहा है उससे गुंडों में डर तो आ रहा है दिन बदीन वो hero बनता जा रहा है department में सब कोई लोग उसे रुस्तम नम से पुकारते हैं सर अब शिक्साब आए हैं अंदर भेज़ दो जैहिन सर कहिए सर मेरे खिलाफ कोई ऐसे एक के बाद एक एंकाउंटर करेंगे तो human rights वाले complaint ही करेंगे न पुलिस और गुंडों में कुछ तो फर्क होना चाहिए अफकोर्स सर हर गुंडा मुझसे डरता है लेकिन मैं किसी से नहीं डरता मैंने तो किसी पुलिस या मासूम का एंकाउंटर नहीं किया सिर्फ ग ऐसे ही छोड़ दिया तो उसको कंट्रोल कौन करेगा इसलिए उसे ऐसी जगे पर ट्रांसफर किया है जहां हम उसे कंट्रोल कर सकते हैं कहां सर पटना सिटी झाल हाई दोस्त यह जगह कैसी लगी चारो तरफ डेड़ेंड है हर मुझ्रिम का रास्ता भी डेड़ेंड ही होता है मैं वाइलेंस पसंद नहीं करता अपने आप सरेंडर कर लो तो अच्छा होगा किया आप सरेंडर कर लो तो अच्छा है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करना से कोई फाइदा नहीं है सर आप बस हां करिए यहीं ठोक देंगे कमीनों को हर क्राइम का जवाब इंकाउंचर नहीं होता है सर यह लोग खतरनाक गुंडे हैं इनके दिमाग में अच्छी बात नहीं घुशती है घुशती है तो सिर्फ गोली घुशती है सर नहीं यादव मुझरिंग चाहे जैसा दियो उसे एक मौका तो देना चाहे सुधरने के यह ब वेलिए साब इंसे मिलिए नए ऑफिस हैं मक्कीselves क्या माजी मोकी मिरा नाम मारना मेरा काम लेकिन मक्हियों को पद मारनाया सर जैहिन्सर ए श्शिभू है तुम यह कैसे है। आप यहार होगे में रहुआ को रहूं गाल बढ़नाश जैहिंद साप जैहिंद साफ उपर बुला रहे हैं इतनी जल्दी उपर मत भेजो यार और कुछ लोगं को उपर भेजना है क्यों सही कहा ना मैं कमिन सर येस जैहिंद सर जैहिंद बैटो थैंक यू सर तो आज रिपोर्ट कर रहे का यह सर सो क्या बुलाना है आपको अभिशेक भारगव या फैर रुस्तम मेरे लिए नाम माईने नहीं रखता बुलाने वाले का प्यार माईने रखता है प्यार तुम प्यार जदाते हो या फैर दिल में डर पैदा करते हैं क्या कहूं सर आपका ये जो इलाका है न ये गांधी गीरी से ज्यादा गुंडा गीरी से चलता है इसके लिए सब का इंकाउंटर करते फिरोगे अब तक छपपन हो गया तुम ऐसा कुछ नहीं है सर मुझे भी ये पसंद नहीं है लेकिन अब तक सेंचुरी हो चुकी है सेंचुरीस चार हो गया तुम अगर आप चाहें तो इस नाम से भी बुला सकते हैं सर देखो तुम जो काम कर रहे है वो सही है लेकिन तुमारा तरीका गलत है तरीके के साथ साथ नीती नियम भी ज़रूरी है ये नीती नियम सब स्कूल के बच्चों के लिए है सर गुनेगारों के लिए नहीं है शुकर वन छे साल में ये तुम्हारा नौवा ट्रांसफर है सबको प्रमोशन मिलता है तो वो खुश हो जाते हैं और मैं खुश होता हूँ ट्रांसफर से लेकिन डेपार्टमेंट आपसे खुश नहीं है जहां भी जाते हैं वहां क्रिमिनल्स के हार्ट रेट बढ़ा देते हो लेकिन क्राइम रेट तो कम हो रहा ना सर यहां थोड़ा कंट्रोल में रहिएगा ओफिसर मैं आपका हायर ओफिसर हूँ यह याद रखना आप तो डी सी पी हैं इसलिए डी सिंट और साइलेंट हैं तो तुम इंडी सिंट और वाइलेंट हो है ना वो तो सिर्फ क्रिमिनल्स के लिए सर क्यूंकि वो यही भाशा समझते हैं यह मेरा ओफिस है आपका राज नहीं चलेगा सिर्फ भारत का राज चलेगा यू बेटर नो दाड़ यू वोकिंग अडर मी नो सर वी बोथ हार वोकिंग अडर लॉग तू जरा भी नहीं बदला बदलना भी नहीं चाहिए भरत फ्रेंड्शिप और काम दोनों अपनी अपनी जगह हैं देखा ना पहले तू मेरे साथ कैसा स्ट्रिक्ट था लेकिन बाद में चेहरे पर कैसे मुस्कुराहट आ गई मेरे दोस्त चलो घर जलका खाना खाते हैं क्या कहां घर अरे बापरे आज फिर से लेट हो गया अरे बाद में मिलता हूँ अभी हाई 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 अंदर ममी की सिचुएशन क्या है पिजली कड़क रही है और थोड़ी दिर में बारिश हो जाएगी मतलब मामला गर्म है क्या तो और क्या करेगी आप तो आते ही निकल गए लगेज भी नहीं किया और अब तो कुछ खाया भी मतलब फूल स्ट्राइक हो गई स्ट्राइक नहीं सर्जिकल स्ट्राइक अब जल्दी से जाएगे उनसे सौरी कहिए और हाथ पैर जोड़कर माफी मांग लीजिए क्या मैं उसके आगे हाथ पैर जोड़ू जस्ट वाच मुझे दो दाटू वहीं बैठी रहो सब्सक्राइब और मेरी फोटो के साथ तुम क्या कर रही हो तुम सिर्थ तुमोरी श्यान करोगी प्यार करोगी नहीं क्या मेरे पास मताना दूर हो जाओ चहरे पर इतनी नाराजगी क्यों है अब तो मैं आ गया हो ना क्या कहा था कि जल्दी लोटाओंगा कितना समय होगा है चार बचने आए हैं बीबी का खयाल ही नहीं है तुम्हें ओके आम सॉरी माफ कर दो अब अंदर जाकर खाना खाते हैं चलो मुझे नहीं खाना चाओ कुछ और काम है तो वह भी पूरा कर खिया हो इतना गुस्सा क्यों हो रही हो देखो मेरा काम ही ऐसा है थोड़ी ही तो देर हुई है हाथ जोड़ू क्या या कान पकड़ू या फिर प पैर पकड़ कर माफी मांगो वाट पैर पकड़ कर माफी मांगो जल्दी पकड़ लो ना नहीं तुम ममी छोड़े की नहीं अंजू दर असल पती अगर पत्नी के पैर पकड़ता है तो पत्नी के लिए नहीं पती के लिए अच्छा नहीं होता ऐसा कुछ नहीं होता बहुत स पेर पकड़कर माफी मांगो जब तक मेरा घुसा ठंडा नहीं होगा तब तो के डालिंग तुम्हारी खातिर तुम्हें खुश करने के लिए अभिशेक आई-पी-एस ओफिसर तुम्हारे पेर पकड़कर माफी मांगता है मुझे पता था तुम मुझे पैर नहीं चुने दोगी बहुत इंपोर्टन टॉपिक पर बाच चल रही है स्टॉप आप लोग किसी ट्रिप का प्लान मत करना पर क्यों बेटा देखो ना आंटी ट्रिप का प्लान बना भी कौन रहा है एक ACP और दूसरा DCP क्या प्लान बनाएंगे ये दोनों हें वेट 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 लेट मीं किस वागा बॉटर या पर देहरादू नहीं क्लब दू कहीं भी चले जाओ ये पुलीस वाले पुलीस गिरी नहीं छोड़ते मेरी ममी ना बहुत बॉरिंग है चुपकर और तुझे कहा जाना है वो तो नहीं बता लेकिन सब कुछ अद्वेंचरिस होना चाहिए नहीं तो फॉरें ट्रिप पर जाते हैं भारत अंकल अब याम्मू पर कॉल किया है तुमने अइसे क्या बात है यह दूश्मनों को मार मार कर बोर हो गया था अब अपने बेस्ट फ्रेंड से मिलकर बहुत कुछ है देखो हाइए अब कैसी हो तुम है आप सब को एक साथ देखे मेरा भी माने का मन कर रहा है चल्दी आजाना हम पारें ट्रिप सब्सक्राइब नमस्ते नमस्ते साथ नमस्ते असनम पाशा इनका नाम है साथ रिटाइड हेड कॉंस्टेबल है यह आप से ही मिलने आये हैं कहिए क्या प्रॉब्लम है मेरी पोती कल से घर नहीं लोटी है साहाब नाम क्या है बच्ची का शहीदा है साहब स्कूल में पता किया हां साहब वो बोल रहे है कल शाम को चार बुझे वहां से निकली थी किसी दोस्त या रिष्टिदार के घर कहीं भी नहीं है साब वो बिना बताय कहीं भी नहीं जाती है साब घर में सब लोग परिशान है साब पच्ची की फोटो लाए हैं अहां साब किसी भी तरह मेरी पोती को ढून करते हैं तो साब इस फोटो को सभी पुलिस टेशन में सर्क्यूलेट कर दो जी साब बस्टेंड मार्केट रेल्वी स्टेशन सब जगह पर अलर्ट कर दो ठीक है साब ठीक है साब साब आप से मिलने आया है ठीक है मिलता हूं नमस्तो आ इस बच्ची को जानते हो यह तो हमारी बच्चीई है सर कौन डॉप करता है इसे मिश्रा डॉप करता है सर ढराइवेर है यस शर बुलाईयो उसे यही मैस्रा नमस्ते सर दो सर हम बस को यहीं पर रोकते हैं बची यहां से जाती है सामने उसका घर है सर ये लिजी साम प्ले करो थोड़ा रिवाइन करो ये लोग पूरा प्लान बना कर आए थे हां सर नंबर प्लेट भी नहीं दिख रही है और चेहरा भी नोंने ढखा हुआ है बाए हाथ से भी रहा है बाए हाथ का इस्तिमाल करने वाले सभी क्रिमिनल्स का रिकॉर्ड है हमारे पास सर ये बाए हाथ का इस्तिमाल करता है देखने से लग रहा है कि ये पक्का सिद्धिकी होगा सर सिद्धिकी ये कहां मिलेगा सर हाइवे के पास एक धाबा है सर ये साहब मुझे लगता है आज वो नहीं आएगा साहब थोड़ा वेड करेंगे ठीक है साहब अब पीनाट कोके नहीं चुदरेगा वो उसके साथ दो लोग और आ रहे हैं बाइक पर करें चुदुवा तीन चाहिए लारें ठीक विया महिया करें चाहिए साहब अटेक करें नहीं अलाट रहे ना मेरे ओर्डर्स के लिए वेट करो वंटु भईया का फोन है क्या बात है पूच्छ आवईया ये सुद्धिकी कहा परे रादेश्राम डावे पहा भईया किना लगेगा पांच मिने लगेगा भईया आसकते हैं चल्दी बहुंच्छ आवईया ठीक भईया भईया बॉल कर भईया लगे वेडादेश्राम क्षोफ आवईया थाम क्या वार्व एम क्यावईया फ्शेश स्वर्व यावईया प्यावईया बता बच्ची के दर है मेरे पास सवाल कम बुलिट्स ज्यादा है बताएगा या ठोक दूं तुझे हमारे काम दो सिर्फ बच्चों किड्डेप करना है साहब और हरुआ को कुछ नहीं बारूम साहब कौन है वो बंटी यादो साहब बंटी यादो बंटी यादो मैय यह पाइसा मैय यादो तेरी मौत पुलिस पुलिस जरह देख अपने चारो तरफ डर के मारे पैंट गिली हो जाएगी तेरी अबे टर काट डेफिनेशन हूँ मैं पैंट आगे से गिली होगी और पीछे से पीली होगी तुम सब की ये काट कर फेक दो कमीने को जब मारे एलब पार स्वास्थ्ण यार्व― कि पुम मी तेरी से टो जओ कई था जबुव होगी तो टार कि तेरी तेरी शारी तो बहला है बच्चों के साथ धंदा करता है बच्चों अब तक तुम लोगों ने मेरा कैरेक्टर नहीं समझा मुझे आरेस्ट बोले तो एलर्जी एनकाउंटर बोले तो एनर्जी अरे अवी यह क्या कर रहा है दिखाई नहीं देता स्वाच्छ भारत अभियान ऐसे घटिया लोगों को जीने का कोई हक नहीं इन्हें तो मार ही देना चाहिए एक लड़की को ढूणने आया था मगर यहां देखो अलग अलग राज्जी से कितने छोड़े शोड़े बच्चों को उठाया है इनका प्रिज्मन को अगर मारूंगा न तो बहुत परिवारों में शांती होगी इन लोगों नो जब किया है इसकी सजा कानून देगा इसका फैसला कोट करेगा हर किसी को भगवत गीता का उपदेश समझ में नहीं आता इन्हें समझ में आती है भगत सिंग की भाशा बंदूप की भाशा इसी वक्त फैसला हो जाना चाहिए नो हम लोग गलती करने वालों को सजा दिलाने वाले लोग हैं ना कि खुद सजा देने वा आपकी रिस्पेक्ट करता हूं इसलिए इसे छोड़ रहा हूं एक उत्य है ध्यान से सुन आज के बाद कहीं भी दिखाई दिया तो वहीं पे ठोक दूंगा चल है है चल चल कमीन कहीं का है कि मैंने को फोन लगा कि बोलो सरकार यह क्या हो रहा है विदैक जी किसी ओफिसर ने हमारे लड़कों को अरेस्ट किया है फिकर मत करो सरकार हम यह कहें बैठे हैं अरे हम छुड़वा लेंगे ना कि सुन्द्र पान्डे नाम नहीं हम देखता है बहुत सुन्द्र है यहां काय मेले हैं हम तो उन्हें जिनको तुमने अंदर किया न वह हमारे बच्सेtones Period लोड़ दो हम का रहे हैं वो तो नामुम्किन है चाहिए तो आपको अंदर डाल सकता हूं मैं आपके बच्चों के साथ हे टीसीपी हमसे मत उलाच जादा अकण मत दिखा पांच मिनट के अंदर अगर वो लोग बाहर नहीं आये ना तो तुमको बाहर करवा दूंगा मैं यहां किसी से बात करने के लिए नहीं अपना काम करने के लिए बैठाओ ना तो तेरा काम रहेगा और ना ही तुम बात करने के लाइक रहेगा दो तरग के डॉगी होते हैं एक जो से भॉकते हैं और दूसरा जो काटते हैं वो अलग बात है कि मुझे धूनों से टर नहीं लगता किसको डॉगी बोल रहा है रे यहीं पर काट के रख दूगा तेरी छोटी छोटी टुकडे करके इस पूरे थाने में दिखेर दूगा अग यह खोला छोड़ेंगे तो यह हमें ही काटने आ जाएंगे अब यह में ने क्यों है अब इन पापियों को ऐसे खोला नहीं छोड़ना चाहिए वरना यह और पाप करते ही जाएंगे है कंशे वर्ट हो लुक जहाएं तुम है कुलीस वाले हो करें गुंडें जैसा ब् dark ुम्हें एं गालिया दे रहा है वो और मैंने कोई यह और आप तो तुम कुछ भी कर लोगे क्या मैं यहां senior officer हूं यह ध्यान रखना हमारे टुकडों पर पलने वाला तुम बाहर वाला क्या कहा तुने मैं बाहर वाला हूं अब इच्छा सूजा हूं मैं देखे का हिंदुस्तानी क्या कर सकता है पिशेख भार वे शुक्ते अबिशेख भार विखेग विशेख भार विखेग भार विखेग भार विखेगे विखेगा कर सकते हैं Mr.AbhiShik Bhargah You have crossed your limits I'm sorry आयर ओफिसर के साथ तुमने मिस बेहेव किया है यूर सस्पेंड़ेट लीड अलो अरे हुजूर अरे कहां भेज दिया आपने हमको अरे वह अफिसर वह एक दम पागल है एक मेले की भी नहीं सुनता है और आप जानते हैं वो थाने में हमरा एंकाउंटर करने वाला था बड़ी मुश्किल से बच कर आये हैं एलेक्शन का टाइम है सही टाइम देख के बार करेंगे हम हाई अबी आज गेम बहुत इंट्रेस्टिंग हो गया है चल्दी आजओ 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 देखते हैं कौन कितने पानी में है आओ ना चल्दी यह दिखो बेटा तुम वहां बैठो आओ ना वहां जाओ जाकर खेलने के लिए काहना समझ में नहीं आता तुम्हें सोनू सोनू अभी वाट क्या हो रहा है सब क्यों बच्ची पर गुसा कर रहे हो आज मेरा मूड बहुत खराब है रिस्पॉंसिमिलिटी नहीं है क्या बात है इतने अपसेट क्यों लग रहे हो अंजू सब कुछ बताना जरूरी है क्या मुझे कुछ दे रखेला छोड़ दो गेट आउट जो हुआ सुओ जो हुआ अब इतना सोचने की क्या सरूरत है? सिचूशन की वज़ा से या फिर क्यों क्या पता नहीं? अभी को बहुत हट हुआ होगा. सब जानते हैं तुम दोनों अच्छे दोस्त हो और दोनों एक ही डिपार्टमेंट में काम करते हो. बस दोनों का काम करने का तरीका अलग-अलग है. इतना ही. सुबह फेस-टू-फेस बात करो, तो सब ठीक हो जाएगा. यूर रैट. कल सुबह ही उससे बात करता हूँ. I'm sorry. बहुत गुस्सा कर दिया मैंने. कोई भी गुस्सा करे तो इससे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता और आश्ट तो तुमने गुस्सा किया. बिना खाना का है इस हो गई. I know. सुनो, अन्जू. कॉम्प्रमाइज करके ड्यूटी करना मुझे पसंद नहीं. भारत भी मुझे नहीं समझ रहा. छोड़ो जाने दो, उन्हें भी बहुत बुरा लगा होगा. मैं उस पर गुस्सा नहीं हूँ, अन्जू. लेकिन उसका काम का तरीका मेरे काम के तरीके से बहुत अलग है. इसलिए उन बच्चों को अगवा करके, उनको बेचने वाले उन दरिंदों को वहीं पर एंकाउंटर करके मारना चाहता था. और वो कोर्ट लॉज ऐसी फिलोसोफी समझा रहा था. उस किड्ने पर को छोड़ाने के लिए एक थर्ड क्लास M.A. ले आया था. हम पुलिस आफिसर्स को चुनोती दे रहा था. और हम सब चुपचाप ये सब सुन ले? नो, I can't tolerate this. क्रिमिनल्स को इस तरह खुला छोड़ देने के बाद उसकी जान को ही खत्रा है. बट अभी, पूरे डिपार्टमेंट में अकेले तुम ही तो नहीं हो ना, तो सारी टेंशन तुम क्यों लेते हो? हम सब लोग अगर इसी तरह सोचने लगे, तो इस सुसाइटी क तो सिस्टेम को कौन बचाएगा? I understand, एक काम करते हैं, लेट्स को सम्वेर, लेट्स टेक ब्रीक, हम, हम, यह, दीदी, खाने, थोड़ी मदद करो, आ, थो, आ, भाना कहा रहे हैं, यह, भाइया, भाभी, कॉपी, क्या भाइया, इतरे डल क्यों लेग रहे हो, आखिर बात क्या है, अभी के साथ जगड़ा हुआ था, तो उससे बात करने उसके घर गए थे, पर घर पर कोई नहीं है, ताला लगा है, फिर यहां कर बैठ गए, ओफो, बस इतनी सी बात है, आप बिलको टेंशन मतलो भाइया, मैं हूँ न, ड्रामा क्वीन, इस बहन की इमोशन को देख के, अभी भाइया, पिघल जाएंगे, साथ में सोनू भी रहेगी न, तो हम दोन इस ड्राम बैठ के भीख मांग रहे थे भाइया, बच्चों को लेकर बिजनेस करना, हमारे देश में ये बहुत ही कॉमन बात है, बात वो नहीं है भाइया, कुछ बच्चों के एक आख में पट्टी बंदी हुई थी भाइया, सिर्फ एक ही आख पर क्यों, पर वो देखने से बिमार नहीं लग रहे थे, यहां तक कि वो भिखारी भी नहीं लग रहे थे, मेरी सेट, उन बच्चों के साथ कुछ तो गलत हो रहा है भाइया, मुझे थोड़ा अर्जन काम है, मैं आता हूँ, अब भाइया, सार, यादर, वो मिसिंग के जितने केसे से, सब के फाइस लेका रहा हूँ, सारे फाइस है, जे सार, वो यह मेले है ना, वो एक किट्नापिंग केस के लिए, इतनी धमकी और दबाओ क्यों डाल रहा है, आपको लगता है कुछ गरबढ है, पता करना पड़ेगा, एक काम करो, बंटी यादो को इंटरोगेशन रूमे लेकारा, सिर्फ एक बार पूछूँगा, सच सच बाताना, इन पच्चों को किट्नाप करके तुम लोग उनके साथ क्या करते हो, बस पैसो के लिए पच्चों को किट्नाप करते हैं, साहाब, यह लोग ऐसे नहीं मानेंगे, इन को बन तरीके में समझाएं क्या, मैं कानून नहीं दोड़ता, इसलिए यह सच नहीं बोल रहा है, इसे मालूम है मैं इसे कुछ नहीं करूँगा, और अभिशेक को भी सस्पेंट कर दिया है, अच्या याद हो, यहां से, यहां सबस्पास अच्छा लोकेशन कौन सा है, एन काउंटर करने के लिए? सर घाट के पास मैं अभिशेख को फोन करता हूँ आहां सर अभिशेख, नहां सुन मैं बताता हूँ, मैं आपको बताता हूँ मैं सा बताता हूँ, सर कैमरान, बोल वो, वो हम पहले बच्चों को किट्नैप करके हमारे अड़े पर ले आते थे सहतमन बच्चों को गाउं के स्कूल और मैदान से किट्नैप कर लेते थे बच्चों के आँख, किड्नी और हाट निकालके गुवा भेज देते थे उदर से इसराइल, ब्रजील, USA, तरकी, चाइना और मैक्सिकों में सारे ओर्गन एक्सपोर्ट होते थे उसके बच्चों को अलग-अलग शेहरों से भीक मांगने के लिए भीज़े जाता था तिर एक थो इंसान के अचानवर कहलाने के भी लाइक नहीं हो तुम सब कुछ बताओ सब का नाम जानना है मुझे यहां के दंदा करनाटका के ओह मिनिस्टर का भाई रुद्र प्रसाद संभालते हैं मैं तो एक छोटा सा हिस्सा हूँ सर मुझे छोड़ दीजिए सर प्लीज हाई कहिए मिस्टर भारत हाई शुपकर बहुत दिनों के बात कॉल किया है तुमने जरूर कोई इंपोर्टेंट बात होगी कहो कैसे याद किया करनाटका वोम मिनिस्टर दुर्गा प्रसाद क्या उनके बारे में क्या जानना है तुम्हें हलो भरत हाई शुपकर कुछ पता चला के तुम्हारा डाउड बिल्कुल सही था उस दुर्गा प्रसाद के इंफ्लूएंस में उसका छोटा बेटा आदी उस बड़े मंजा और जगन के साथ मिलकर ड्रग्स और वेपन का धंदा चला रहे हैं इंटरनेशनल लेवल में उनके बहुत सारी कॉंटेक्ट्स हैं मैं सारी प्रूफ्स तुमको मेल कर रहा हूँ ग्रेट या थैंक्यू भैं अपने पासे कॉपे रख लो एक तुम्हें कोई और इंफ्रमेशन चाहिए होगी तो मुझे जरूर कॉल करना थैंक्स बाई थैंक्यू जहिन सार जहिन निराज तुम और शर्मा अभी गुवा के लिए निकलो मुझे अभी इंफ्रमेशन मिली है कि वहां टीवी ग्लोबल हॉस्पिटल में आउगन ट्रीडिंग कंधर्दा चल रहा है ठीक है सर् तुम लोगों आम अव्ति में जाओ और वहां स्ट्रिंग ऑपरेशन करो मुझे होस्पिटल का लाइफ वीड़ देख रहा है एमर्जेंसी है निराज ठीक है सर् अब क्या करना है सर् कैमरा उन हो गया है अंदर जाब क्या आप देख सकते हैं निराज सर् सुनों थोड़ अंदर जा सकते हैं बहुत लोग है यहां ट्राइब करों किसर् Oh my god सब्सक्राइब क्या हुआ सार एंबुलेन्स अभी निकली है सार ओके तुम लोग सारा फुटेज लेकर आफिस पहुंचा उस परफ जाओ जी सर इसे भीजवादेवा क्या DCP आप आओगे ऐसी उम्मीद तो थी लेकिन इतनी जल्दी मैंने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था जबान लड़के लड़कियों को तो छोड़ो इन छोटे-छोटे बच्चों को भी नहीं छोड़ते हो तुम लोग हमारे देश का भविशे यह बच्चे हैं कहते रहते ह अ एसे बच्चों को लेकर तुम नहीं बिजनेस कर रहे हो कानून तुम लोगों को नहीं छोड़े खा मतलब मुझे आरेस्ट करोगे क्या और क्या है मेरे पास तुम्हारे बारे में तुम्हारे इलीगल और ट्रेडिंग के बारे में गूगल से भी ज़ादा इनफर्मेशन कि अरेस्ट करोगे कि अरेस्ट के बारे में तू इतना उच्छल रहा था उसे जिस ने दिया था उस आयस ऑफिसर शुपकर देश पांडेगा क्या हुआ पता है तुझे तुम लोगों ने शुपकर को तुम मार दिया लेकिन उसने जो एविडेंस कलेक्ट किया है वो अभी भी जिन्दा है यादाओ अरेस्ट करो इन कमीनों को हाथ उपर देखता क्या बेश्ट कर दो सौरी सर आपके हर बुजट के बदले हमें 10 लाक मिला है अफर अच्छा था मना नहीं कर पाया मिस्टर भरत राज आप ओनेस्ट ऑफिसर यह मुझे पता है मेरे मांगने पर भी एविडेंस नहीं दोगे यह भी मुझे पता था लेकिन हर किसी की कोई ने कोई विक्नेस होती है तुम्हारी भी है यह देखो रचु रचु और यह ओके मुझे कुछ भी नहीं होगा मैंने तुम्हारी ड्यूट्य को लेकर कभी कोई शिकार नहीं कि इन सबके बार में मत सोचो नो रचु तुम्हें कुछ नहीं होगा मैंने चोओंगा नहीं क्यासे घटिया लोग एक और अपको शिकार बना कर खेल खेल रहा हो इंबत है तो मुझे फेस करो तो एविदेंस मुझे देदो एंड टेक यूर फेमिली भारत इन पर धियान मत दो जाये जाये मुझे कुछ भी हो जाये तुम पीछे मत अठना आम सॉरी आपसे अपस्या इनो रचु फैजदण पूाई रिले खीज करते है जड़ताब उला वड़ नच्जा Internet अभी हमेशा कहता है तुम लोगों को अहिंसा से नहीं हिंसा से हैंडिल करना चाहिए बशुड़ के एंदा ऑंद बगाए नहीं है यह फिजाव आपन के लिएर इजिए हुआ। बहुआ। इजार एक लिए लागश्ट अविए बहुन ऑ्रख लागश्ट एंगरे अज की इजान आपने जी इन विए नियायां। क्या सक्रिक्स क्या उप्र घॉब वारती आ इन क्या थेता प्प्राव जब प्रॉब्लम आता है तो दू चोईसेज होते हैं एक होता है गिवब, दूसरा नेव गिवब तुम्हें हमेशा फाइट करना होगा अन्या गिराफ, तुम इंसाफ के साथ रहोगी तो कभी नहीं हारोगी सही का भया, मैं आपी की बहन हूँ जिन्दगी में कितनी भी मुसिबत क्यों ना आ जाए मैं उसका हिम्मत से सामना करूँगी अमू, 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 अमू ये क्या कर रही हो भाया यह लो, पानी पीलो, यह लो अमू, यह तुम क्या करने जा रही थी? हम सब लोग मर गए हैं क्या? खुदकुशी अगर समस्या का समाधान होता तो इस दुनिया में कोई नहीं बचता तुम्हारा भाई होने के बावजूद उसने तुम्हें बेटी के तरह पाला है तुम खुदकुशी करूगी तो क्या उसकी आत्मा को शांती मिलेगी? बोलो अमू, बोलो, भारत तुम्हारा भाई था लेकिन मेरी जान था वो, अब वो इस दुनिया में नहीं है, इस बात का दुख मुझे भी है भारत और रचना की मौत के पीशे जो भी है, मैं उन्हें छोड़ूगा नहीं, याद रहे, एक भाई का ये अपनी बेहन से वादा है सारी मैं, सारी, इसारी, इसारी गैंग वार में भारत मारा गया, इस बात पर मुझे अकीन नहीं हो रहा बचपन में मेरे माता पिता के गुजरने के बाद, मैं अनाथा अश्रम में था भारत के पिता ने ही मेरा हाथ थामा, मुझे पाला पोसा, पढ़ाया, लिखाया और आई-पी-एस करवा के, मुझे पुलिस ओफिसर बनाया हमारा काम करने का तरीका भले ही अलग था, पर मकसद एक ही था रेट के लिए चार लोग गए थे ना? जी साब भारत और दू आफिसर मर गए, सिर्फ तुम ही बच गए तुम तो बहुत लखी हो, सब उपर वाली के देहा साब, उपर वाली के देहा तो तुम पे कुछ ज्यादा ही है इसलिए बीवी के नाम पे 50 लाग का फ्लैट खरीदा है क्या बात करना साब, दनी साब ये सब तो यादव, मुझे सब पता है, इसमें कौन-कौन मिला है मैं सब जानता हूँ तुझ जैसे लोगों की वज़े से, डिपार्टमेंट बदनाम होता है, लोगों का पुलिस से विश्वास उठ जाता है तुझे तो मैं चुटकी में खत्म कर सकता हूँ दो आप्शन देता हूँ तुझे फर्स्ट ऑप्शन, मैं मारूंगा तो एंकाउंटर होगा और तेरी मौत के बाद तेरा परिवार रास्ते पे आ जाएगा अंदे साथ चौप, सेकेंड ऑप्शन तु अगर अपने आपको मार ले, तो ड्यूटी करते हुए शहीद हुआ है बोलकर तेरा नाम होगा अगर गलती से भी रिवॉल्वर मेरी ओर उठी तो उंगली उठने से पहले ही तेरी सांस रुप जाएगी अगर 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 आप पर्मिशन दें तो मैं दुर्गा प्रसाद की जाएगा या इनो पोलिस वालों से पंगा लोगे तो क्या नतीजा होगा ये सबको दिखाना पड़ेगा सर अगर आप पर्मिशन दें तो मैं दुर्गा प्रसाद की इल्लीगल अक्टिविटीज के बारे में प्रूफ्स और एविडेंस घठा करूँगा विल गो अंडरकवर बट आइनीड स्पेशल टीम फर दाट गो अएड अभिशेक बट भी केयोफुल हो मिनिस्टर से बात करके मुझसे जितना होगा मैं करूँगा थैंक्यू सर थैंक्स अलोट सर वो अभिशेक वो अंडरकवर ओफिसर ये हमें भी पता है तू किस बात का कमिशनर है सरकार की खाकी बर्दी पहन के कैब, बैच, स्टार लगा के सिर्फ बैट क्या ही है डेडी सोरी सर उसके आने का असली मकसद वही था सर जब हमने पता लगा लिया, उसके बाद बताने का क्या फैदा? उस शुबकर ने कुछ evidence और proof छुपा के रखा था क्या? वो अभिशेक को मिला है, ऐसा मैंने सुना है पता नहीं सर, अभिशेक is a very dangerous person वो encounter भी signature करने के जैसा करता है सर उसकी तारीफ करने के लिए आयो क्या यहाँ पे हाँ? ऐसी बात नहीं है सर, लेकिन वो आपको target करके आया है सर उस अभिशेक को यहाँ भेजा है, home secretary रगुनननने सर रगुनननन अभिशेक को बोलू कि वो इस case को वापस ले ले मैं कौन हूँ, मेरी power क्या है अच्छे से जानते हो तुम मेरी बात सुनो, मेरे retirement में सिर्फ चार महिने बचे है तुम्हें जो करना है वो कर लो, पर एक बात याद रखे अभिशेक silent officer नहीं है, violent officer है, तुम्हारी धमक्यों से वो डरने वाला नहीं है इस समय वो आदी कहा है, उसे एक बार call करो सर उनका phone not reachable बता रहा है सर, फिर से एक बार कोशिश करो ठीक है सर, सर रिंग हो रही है लीक है, होँ! हुआ हुआ सर, महाद होंद connection आदे सर फिर से उसी नमबर से फोन आ रहा है कौन है बेतू किस ने मारा मेरे बेटे को अचार? आ अ ये महना तुझए यांट किटनैब टपर के क्यूं लाया ये सोच रही हो ना ए पागल तुने मुझे किनाफ न किया मैं ने तुर्शे अपना सक्षा करवाया मैं और मेरे भाईया मिलके एक चोटासा चोर पुलिस का खेल खेल रहे हैं इस बात का तुझे यकिन नहीं हो रहा है ना तो जरा पीछे मूड के देख ले कौन है तुझे कौन बचाएगा ये सोच मासुमों के हमला करने वाले दरिंदे अब तुझे मुझ से कोई नहीं बचा सकता यहाँ प्रश्वाइब करता है अगर वो मैं तुझे जो सबसे ज्यादा प्यार करता है अगर वो मर जाए तो कैसा महसूस होता है अब तुझे पता चलेगा दुर्गा परसाद है तुमसे मेरा क्या लेना देना है बिहार कि DCP भरत राज मैं वही DCP भरत राज की बहन हूँ है जादा ओड मात भूल गई है क्या तेरे भाई को कैसे बारा था मैंने मैं कुछ भी नहीं भूली उससी बात को तुझे याद दिलाने के लिए तेरे पेटे के लाश मेरे सामने पड़ी है मेरे भाईया अभिशेक भार गाओ तेरे लिए यम्राज बन के आये है तेरी पलग छपखने से पहले ही तुझे यम लोग पहुचाने के लिए तेरे सामने होंगे क्यारे जेल में बैठ कर पार्टी करते हो चल बे चल मेरे साथ क्यारे जेल मेरे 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 जेल मेर हेलो मिस्टर अभी शेक उस दिन तो अकेली बोल रहे थे मुझे तो बोल दे का मौका ही नहीं दिया दुख रहा है क्या हस ले जितना हसना है हसले मरने से पहले हसना स्वास्त के लिए अच्छा होता है मेरी मौत आसानी से नहीं होगी मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ कि मेरे फ्रेंड भरत राज की वज़े से तेरे सारे इल्लीगल धंदे बंद हो गए तेरा मंत्री पद भी छिल गया कानून ने मुझे सिर्फ मंत्री पद से हटाया है मेरा कुछ भिगाडा नहीं है उसने तुझे चार दिन का टाइम दिया था ना खुद बाखुद सरंडर करने के लिए एक पुरानी कहावत तो सुनी होगी लातों के भूत बातों से नहीं मानते तुझे अब फिनिशिंग टाच के ज़रूरत है और वह मैं दूँगा तू देगा या मैं दूँगा देखे क्या अभी ये सब क्या है इस सब लोग बैड़ बॉइस है ना पच्चों को वाइलेंस नहीं देखना चाहिए मैं पांच मिट बाहर बेट करूँगी पांच मिट से ज्यादा नहीं रुकूँगी जल्दी आ जाना यहाँ एए मार दो इन्हें तुम में से किसी ने भी मरदानगी दिखा कर मेरी फैमिली को छूने की कोशिश भी की तो उसके बाद ना तुम रहोगे और ना ही तुम्हारी मरदानगी रहेगे एए तुम मेरे कबजे में है इसलिए मुझ से अपने चान की भीख मांग सुनरे जंगल का राजा कौन है जरा मेरी आँखों में देख शेर बबर शेर जंगल में भी वो शेर रहता है और पिंजरे में भी प्र भे तुम्हारी में भीख प्रूब का लच एा है दुम्हारी में है कर फरो नच जट teníaे का लाट वो युम्हारी में है झिंट क्वहारüz भ्रूम्हार webinars लुम्हारी तुम्हारी लभक्य हुआ अजय थदा हुआ है झाल कर दो कर दो कर दो अ कर दो दो जो झाल दुर्गा परसाद कैसा लगा फाइनल टच बस फिनिशिंग ही बाकी है वो भी कर दूगा किसी की जान लेने से पहले तुम्हारे अंदर जान लेनी की ताकत है या नहीं ये तो चेक करना पड़ेगा ना तो तुम माफी मांग सकते हो ना माफी मांगने के लायक हो तुम्हारा बुड़ापा देखने के बावजूद तुम्हें छोड़ने का मन नहीं कर रहा अपने किये की सजा तो तुम्हुक्त होगे अभिशेक अभिशेक नो कॉम्प्रमाइज फैसला अन दे स्पॉट अमू शूट कि सु speaks może मुने की सुषई सुषई फैसला, शुम्हो कि उनुम्हो छुम्भिग